नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं class twelfth chemistry model paper की। इस मॉडल पेपर जो के अकॉर्डिंग जो है पेपर बनने वाला है कि इस तरीके से हर यूनिट में से जो है क्वेश्चन बनेंगे और मॉडल पेपर में जो दिए गए क्वेश्चन है वो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही है, तो इन क्वेश्चन को भी अच्छी तरह से एनालिसिस कीजिएगा। जो कमज़ोर स्टूडेंट है उनके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बहुत हेल्प देते हैं कि यार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बैठ जाए और important question as it is वैसे वैसे छाप किया जाए तो उनके जो है पास होने की संभावनाएँ अच्छी बढ़ जाती हैं। हालांकि जो टॉपर स्टूडेंट के लिए जो पूरे में से पूरे नंबर लाने की सोचते हैं उनके लिए मैं मॉडल पेपर का सजेशन नहीं दूंगा, उनको तो पूरी स्टडी करनी चाहिए। और जो एवरेज स्टूडेंट है उनके लिए मॉडल पेपर एक बेहतरीन रहता है, उनको कॉन्फिडेंस मिलता है कि हाँ इतनी तैयारी तो हम कर सकते हैं और आसानी से पास तो हो ही सकते हैं, पास होने से भी अच्छे नंबर ला सकते हैं। मॉडल पेपर में भी ये होता है कि अलग-अलग जो पब्लिशर्स होते हैं अलग-अलग मॉडल पेपर्स बनाते हैं। इसके अलावा माध्यमिक शिक्षा मंडल भी मॉडल पेपर बनाता है, हर साल उसके पेपर भी मॉडल पेपर आते हैं। और एक और ये चीज़ है कि इन मॉडल पेपर को सभी को मिक्सअप कर दिया जाए तो आपका जो है अस्सी परसेंट पेपर मॉडल पेपर में से बन जाता है। अगर पाँच सात पाँच छः मॉडल पेपर कर लिए, जैसे कि बहुत सारे अपने प्रैक्टिस सेट कर लिए, तो उनमें से अधिकतर क्वेश्चन तो आने ही आने हैं, क्योंकि अलग-अलग क्वेश्चन बनते तो सभी इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन बन जाते हैं। तो चलिए चर्चा करें आज का पहला मॉडल पेपर। और इस मॉडल पेपर के अब, अब जो वीडियो आएंगे क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री के, वो सिस्टमेटिक तरीके से यूनिट के जो थ्योरेटिकल वीडियो में बनाने वाला हूँ। वस्तुनिष्ठ वाले यूनिट के, वस्तुनिष्ठ वाले प्रश्न के लगभग लगभग सभी यूनिट के मैंने जो है वीडियो आपको youtube चैनल पर मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा और उन वीडियो को सिस्टमेटिक तरीके से तैयार कीजिएगा, क्योंकि उनमें मैंने जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताए गए हैं वो सिस्टमेटिक कॉन्सेप्ट से मैंने सभी के आंसर बताए हैं, तो निश्चित ही आपको उसमें भी बेनिफिट मिलेगा। चलिए शुरुआत करें। ये मॉडल पेपर है और मॉडल पेपर जो है आ, कैसे क्या है, उस इस मॉडल पेपर में सारी चीज़ें दे रखी हैं, है ना। ये आपके क्वेश्चन में ये सारी चीज़ें लिखी हुई होगी कि इसमें एक से चार तक के, मतलब कुल मिला के अट्ठाईस नंबर के जो प्रश्न जो हैं वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे, एक से चार तक के। आ, सही विकल्प जो है सात सात अंक के होंगे, है ना, सही जोड़ियाँ होगी, एक शब्द वाले होंगे, कुल मिला के अट्ठाईस नंबर, सात चौके अट्ठाईस, ये प्रश्न बनेंगे। फिर खंड ब प्रश्न क्रमांक पाँच से उन्नीस तक आंतरिक विकल्प दिए गए हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच से बारह तक, पाँच प्रश्न क्रमांक पाँच, पाँच से बारह तक का जो प्रत्येक प्रश्न रहेगा वो दो अंक का रहेगा। फिर तेरह से सोलह तक के तीन अंक के, और सत्रह प्रश्न क्रमांक सत्रह जो रहेगा एक प्रश्न रहेगा चार अंक का, और अठारह उन्नीस दो प्रश्न मिलेंगे आपको पाँच पाँच अंक के। मतलब ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग देख लेना है किस यूनिट में पाँच पाँच अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे, वहाँ पर लेंदी तैयारी करना है, कहाँ पर दो दो नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे तो वहाँ पर उस हिसाब से अपने को माइंड सेट बनाना पड़ेगा कि इस यूनिट की तैयारी अपने को इस हिसाब से करनी पड़ेगी।
हालांकि थ्योरेटिकल तो सारी स्टडी करनी चाहिए, लेकिन कैसे लिखना है ये भी आना चाहिए आपको। नॉलेज तो है आपको, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नॉलेज होने के बाद उसको एक्सप्लेन करना भी तो जरूरी है एग्जाम में, नहीं तो नॉलेज किस काम का। अच्छे परसेंटेज नहीं बने तो फिर नॉलेज किस काम का। परसेंटेज भी बनाने, नॉलेज भी गेन करना, दोनों चीज़ें होनी चाहिए। चलिए अभी तो ये एक बार पेपर का एनालिसिस कर लेते हैं, उसके बाद में फिर वापस से इस जो पेपर दिया हुआ है इसके जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न में सभी समझाने वाला हूँ। ये पेपर है, सही विकल्प दे रखी है इसमें, ठीक है, ये सही विकल्प है और सात सही विकल्प होंगे। उसके बाद में रिक्त स्थान दे रखी है, ये रिक्त स्थान, रिक्त स्थान के बाद में सही जोड़ियाँ दे रखी है, सही जोड़ियों के बाद में इधर जो है वन वर्ड वाले दे रखे हैं कि एक शब्द वाले प्रश्न, ठीक है, ये वन वर्ड दे रखे हैं। वन वर्ड के बाद में अब आते हैं इधर, ये क्वेश्चन दे रखे हैं दो दो नंबर के। वान हाफ गुणांक को समझाइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोल हुरबाज किसे कहते हैं, विलेय तथा विलायक का मोल हुरबाज समझाइए, वेरी इंपॉर्टेंट। डेनियल सेल हमेशा पूछा जाता है, है ना, इंपॉर्टेंट। अगर आपको इंपॉर्टेंट भी मिल जाए और इंपॉर्टेंट को कम से कम, मेरा ये कहना नहीं कि सिर्फ इंपॉर्टेंट करो, इंपॉर्टेंट एक बार कर तो लो, उसके बाद आगे की तैयारी करो, इनको अच्छे से कर लो, डबल रिवाइज कर लो, ताकि एग्जाम में आ जाए तो अच्छे से लिख पाए, छाप के आ पाए। डेलियन सेल, गैल्वेनिक सेल तथा विद्युत अपघटनी सेल में दो अंतर बताइए या फिर डेनियल सेल का नामांकित चित्र बनाइए। सक्रिय ऊर्जा से क्या तात्पर्य है, अभिक्रिया की आणविकता क्या होती है, ईडीटीए का पूरा नाम एवं रासायनिक संरचना सूत्र लिखिए। आयनन तथा हाइड्रेट समावयवता को उदाहरण से ही समझाना है। निम्न का सूत्र लिखिए, स्क्रीनशॉट लेते जाना है ना। टेट्राहाइड्रो क्लोरोजिंकेट और हेक्सामिन कोबाल्ट थर्ड सल्फेट। धातु कार्बोनिल किन्हें कहते हैं, इनकी संरचनाएं लिखिए, ये धातु कार्बोनिल है, इनकी संरचनाएं बताना है। रासायनिक अभिक्रिया, हाफमैन ब्रोमाइड, कार्बिल एमीन अभिक्रिया, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। फिनॉल की <coughs> फिनॉल की तुलना में C H three C double H प्रबल अम्ल है, क्यों? एनिलीन ब्लैक क्या है, इसके दो उपयोग लिखिए, तो ये है। फिर जो बात करें इधर प्रश्न दे रखिए, बाकी तेरहवां प्रश्न से इधर निम्न को परिभाषित कीजिए। फार्मलता पार्ट्स प्रति मिलियन पीपीएम असामान्य अणुभार। धनात्मक विचलन तथा ऋणात्मक विचलन वाले अंत में अंतर लिखिए। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए समाकलित दर समीकरण व्युत्पन्न कीजिए। शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए समाकलित दर समीकरण व्युत्पन्न कीजिए। लेंथेनाइड और एक्टिनाइड में अंतर कई बार पूछा गया है क्वेश्चन ये। पायरोलुसाइट से केएमएनओ बनाने की विधि को रासायनिक समीकरण सहित लिखिए। एथेनॉल से एथॉक्सी एथेन के निर्माण का अभिक्रिया क्रियाविधि सहित लिखिए। स्टार्च से एथिल अल्कोहल बनाने की विधि समीकरण, ठीक है, समीकरण सहित लिखिए। और एंजाइम के भी नाम लिखना है कि कौन कौन से एंजाइम इसमें काम आते हैं स्टार्च से एथिल अल्कोहल जब आप बनाते हो तो।
ठीक है, डीडीटीए कैसे बनता है, इसका उपयोग, निम्न अभिक्रिया रासायनिक समीकरण लिखिए, फ्रैंकलैंड अभिक्रिया, हुन्सडीकर अभिक्रिया, रेशिंग अभिक्रिया। मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या है या कैसे बनाया जाता है, एल्डिहाइड और कीटोन समूह के यौगिकों के में प्रमुख अंतर लिखिए, एसिटिक अम्ल, फार्मिक अम्ल तथा क्लोरोएसिटिक अम्ल में अम्लीय शक्ति की तुलना कीजिए। ठीक है, ये है। तो ये आपका जो पूरा पेपर कंप्लीट, मतलब कुल मिला के ये क्वेश्चन आ रहे हैं आपके उन्नीस क्वेश्चन आएंगे बस, मात्र उन्नीस क्वेश्चन। दो पेज में ये question paper पूरा कंप्लीट हो गया है, ये ना। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपको काम में आएंगे ये क्वेश्चन, और इन क्वेश्चन को जो अपने जो आपका नोट्स हो उसमें स्टार लगा दीजिएगा कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको अपन अच्छे से रीड करके जाएं एग्जाम में, चाहे आपके हाफ ईयरली एग्जाम हो चाहे एनुअल एग्जाम हो। चलिए अब देखते हैं अपन जो है ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं अपन। वस्तुनिष्ठ प्रश्न सबसे पहले, वस्तुनिष्ठ प्रश्न में सबसे पहले जो बात करें सही विकल्प की, किसकी बात कर रहे हैं अपन, सही विकल्प की। सही विकल्प में आपके सामने पहला क्वेश्चन हाजिर है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए टी हाफ क्या होता है? तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए टी हाफ होता है zero point six nine three by K, zero point six nine three by K प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए टी हाफ होता है। ओके, अगला जो है द्रव संक्रमण तत्व है। द्रव संक्रमण तत्व क्या है? तो मरकरी, मरकरी जो है लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है, ये द्रव संक्रमण तत्व है। नेस्लर अभिकर्मक किसको कहते हैं? तो नेस्लर अभिकर्मक जो है <coughs> K two H G I four है ना, प्लस एच जी, ये जो है इसको कहा जाता है नेस्लर अभिकर्मक, इसका डी वाला सही होगा। अगला क्वेश्चन आपका लुकास अभिकर्मक क्या है? तो निर्जल Z N C L two और एच सी एल का जो मिक्सचर लिया जाता है उसे क्या कहते हैं? Z N C L two और एच सी एल के मिक्सचर को ल्यूकास अभिकर्मक कहते हैं। ठीक है, ओके। Are to N H में नाइट्रोजन की संकरण अवस्था क्या है? तो are to N H में या R three N, R three N जो भी हो, तो आर, आर और ये लिया अपनों ने एन और ये एच, तो इसमें एक लोन पेयर है, तीन बॉन्ड पेयर है, तो कुल मिला के इसमें एस पी थ्री संकरण होगा। तो इसका सही ऑप्शन होगा ए वाला, एस पी थ्री संकरण। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन सी की कमी से भाया स्कर्वी रोग होता है। ठीक है, ये हो गए अपने आ, सही विकल्प। ओके, अब बात करें रिक्त स्थानों की, तो रिक्त स्थान में पहला रिक्त स्थान आया आपके पास, प्रोटीन की मौलिक इकाई क्या है? तो भाया प्रोटीन की मौलिक इकाई होते हैं अमीनो अम्ल। क्या होते हैं? अमीनो अम्ल। और अमीनो अम्ल जो होते हैं, अमीन, बहुत सारे अमीनो अम्ल आपस में जुड़ जाते हैं और क्या बनाते हैं? पॉलीपेप्टाइड बनाते हैं, और पॉलीपेप्टाइड को ही क्या कहते हैं? प्रोटीन कहते हैं। ओके, तो प्रोटीन का जो मौलिक इकाई है एमिनो अम्ल एमिनो अम्ल से प्रोटीन बनते हैं, प्रोटीन से कोशिका कोशिका से उत्तक उत्तक से अंग और अंग से शरीर बनता है। तो ये है, रक्त का थक्का जमाने के लिए उत्तरदायी है। यहाँ पर विटामिन के लिखो तो भी सही है और फाइब्रिनोजेन लिखेंगे तो भी सही है। तो विटामिन के लिख लिया यहाँ पर। मेथिलेमिन अमोनिया से क्या होगा? कम क्षारीय होगा या अधिक क्षारीय होगा? जल्दी से बताइए। मेथिलेमिन मेथिलेमिन का सूत्र होता है C H three N H two और अमोनिया का जो सूत्र होता है वो होता है एन एच थ्री ठीक है? तो क्षारीयता किसके कारण होती है? एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म देने की प्रवृत्ति के कारण, इस एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म के कारण, इस एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म के कारण। तो कौन इसमें इनमें कंपटीशन चल रहा है कि कौन एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म देगा इनमें? तो ये जल्दी देगा। क्यों जल्दी देगा? क्योंकि इसमें एक इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षी समूह है तो इस पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा। तो मेथिलेमिन अमोनिया से क्या होगा? अधिक क्षारीय होगा। आंसर आएगा यहाँ पर अधिक क्षारीय होगा। ठीक है, चलिए अब जो है ये तो हो गए भाया रिक्त स्थान, और रिक्त स्थान में और आगे बढ़ते हैं, इधर वाले रिक्त स्थान करते हैं। अब फिनॉल का अम्लीय स्वभाव होता है, फिनॉल का कौन सा स्वभाव होता है? यहाँ पे आएगा अम्लीय, एसिडिक नेचर होता है, H plus आसानी से देता है, इसलिए एस एन वन क्रियाविधि जो होती है दो स्टेप में होती है। एस एन वन क्रियाविधि दो स्टेप में होती है और एस एन टू जो होती है वो एक पद में होती है। ई डी टी ए जो है षटदंतुर लिगेंड है, कैसा है? षटदंतुर लिगेंड, षटदंतुर, और अगर इसको हेक्साडेंटेट लिखे तो भी सही है, षटदंतुर लिगेंड। थ्री डी श्रेणी में कितने तत्व होते हैं? दस तत्व होते हैं, स्कैंडियम से लेकर जिंक तक दस तत्व होते हैं। तो ये हो गए आपके रिक्त स्थान। अब है आपके पास सही जोड़ियां। <coughs> सही जोड़ियों की बात करें अपन, सबसे पहले जो है आपके पास हाजिर है R M G X. R M G किस एक्स किसे कहते हैं? ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक को क्या कहते हैं? आर एम जी एक्स कहते हैं भाया। M N two plus, M N two plus में अंडर रूट थर्टी फाइव आ रहा। थर्टी फाइव का मतलब वो है इसमें कि इसमें एम एन टू प्लस का आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखोगे तो इसके पास पांच अयुग्मित इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। तो इसका चुंबकीय आघूर्ण जो है इस फार्मूले से निकलेगा, म्यू बराबर under root N into N plus two से निकलेगा। तो अंडर रूट एन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी? पाँच, और तो यहाँ पर भी आएगा पाँच प्लस दो, तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच गुणी सात, पाँच गुणी सात, तो टोटल कितना हो जाएगा? पैंतीस। तो सही वाला आंसर क्या होगा एम एन टू प्लस के लिए? Under root thirty five. Vitamin C ascorbic अम्ल, इसका रासायनिक नाम होता है विटामिन सी का। हिंसबर्ग अभिकर्मक कहते हैं बेटा C six H five S O two C L two को, S O two C L.
समतल वर्गाकार डीएसपी संकरण की जब डीएसपी टू संकरण की जब बात करते हैं तो आकृति कैसी है, कैसी होती है, जैसे मेटल है और यहाँ पर लिगेंड जुड़े हुए हैं, तो इस कंडीशन को कहते हैं समतल वर्गाकार। तो डीएसपी टू संकरण में होता है समतल वर्गाकार। शुष्क सेल किसे कहते हैं? तो एन एच फोर सी एल होता है, शुष्क सेल में अमोनियम क्लोराइड पाया जाता है। वान टॉप समीकरण किसको कहते हैं? तो pi V is equal to N R T, pi V equal to N R T, ये क्या है? वान हाफ समीकरण है। मेरी बात समझ में आ गई? क्लियर है? चलिए अगले हैं आपके जो है ये one word question. One word question में जंग का रासायनिक नाम क्या है भैया? जंग को के, किस किस रासायनिक सूत्र के द्वारा प्रदर्शित करते हैं? तो F E two O three dot X H two O, ये जंग का सूत्र है, रासायनिक सूत्र। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए उदाहरण क्या है? प्रथम कोटि की अभिक्रिया का एग्जाम्पल बहुत सारे होते हैं, तो एक एग्जाम्पल लिख लेते हैं कि N two O five convert हो रहा है N two O four plus half O two में, हाफ ओ टू में। तो ये है प्रथम कोटि की अभिक्रिया, जिसमें एक ही अभिकारक का सांद्रण क्रिया में परिवर्तित होता है, उसे प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहते हैं। अ, सिक्का धातु किसे कहते हैं? तो कॉपर, सिल्वर और वाया गोल्ड एयू, इनको क्या कहते हैं? सिक्का धातु कहते हैं। अच्छा, डी ब्लॉक तत्वों का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? तो इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है एन माइनस वन डी एक से लेकर दस तक और एन एस टू, इनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है डी ब्लॉक के तत्वों का। उस अभिक्रिया अभिकर्मक का नाम लिखो जो आयोडोफॉर्म परीक्षण देता है। तो आयोडोफॉर्म परीक्षण कौन देते हैं? एल्डिहाइड देते हैं। तो C H three C H O, इसका आईयूपीएसी नाम क्या होगा? एक दो तीन, इसका आईयूपीएसी नाम होगा prop two ene, prop two ene, है ना, तीन कार्बन है, प्रोप दूसरी पोजीशन पर डबल बॉन्ड, प्रोप टू इन और वन आल इसका आईयूपीएसी नाम है, prop two ene one ol इसका आईयूपीएसी नाम होगा। अब इसका डीएनए का पूरा नाम deoxyribose nucleic acid, deoxy ribo nucleic अम्ल इसका पूरा नाम है। तो ये हो गए भैया एक वन वर्ड वाले क्वेश्चन हो गए आपके, आ, सही विकल्प हो गए, रिक्त स्थान हो गए, सही जोड़ियां हो गई, सब हो गए। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि इसी तरीका से का जो आपका पेपर आए और अच्छा जाए आपका पेपर, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना बढ़िया आप पेपर से वाकिफ हो जाओगे, और पेपर से वाकिफ हो जाओगे तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा, आप जो है एग्ज़ाम में अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे। ठीक है, तो ये है chemistry का model paper जिसकी अपनों ने चर्चा कर ली अच्छी तरह से। ओके, उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये वीडियो काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। चलिए साथियों, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।